तो यहाँ पर दोस्तों आज के वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ इस प्रॉब्लम के बारे में, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम आता है, लोग अपना debit card यहाँ पर नहीं डाल पाते, कैसे डालना है सही तरीका मैं आज के वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो जैसे दोस्तों आप Paytm में आ जाते हो, अपना न्यू बैंक अकाउंट ऐड करते हो और नीचे आ जाता है सेटअप upi pin का ऑप्शन। तो जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके पास ये वाला इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। तो अभी दोस्तों आपको यहाँ पर अपने कार्ड के लास्ट फिक्स डिजिट डालने होते हैं और यहाँ पर भी क्या डालना होता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे दोस्तों मैंने एक न्यू अकाउंट बनाया था और उसका debit card आज आया था, ठीक है। तो ये debit card है उसका। तो अभी क्या करेंगे, ये जो पिछले छः अक्षर हैं उनको हम यहाँ पर एंटर कर देंगे। तो सिंपली से यहाँ पर पचास से शुरू हो जाते हैं, तो मैं पचास टाइप करूँगा एंड यहाँ पर सेवन थ्री एंड फोर थ्री, ठीक है। तो इतना करने के बाद आके जो नीचे वैलिड डेट होती है M M and C V V और सॉरी वाई वाई लिखा होगा वहाँ पर, वो आपको यहाँ पर एंटर करना है, M M and Y Y. तो वो कार्ड के जो एक्सपायरी डेट होती है, जिस दिन आपका कार्ड को बंद होना होता है, वो चीज़ आपके आपने यहाँ पर डालनी होती है। तो यहाँ पर मैं जीरो टू यहाँ पर जो मेरे लिखा हुआ है वो डाल देता हूँ एंड लिखा हुआ है दो हज़ार अट्ठाईस, ठीक है। तो टू एट मैं डाल दूँगा। तो डालने के बाद मैं प्रोसीड पर क्लिक कर दूँगा। तो यहाँ पर दोस्तों मेरा बैंक अकाउंट यहाँ पर थोड़ा प्रोसेस कर रहा है वन टाइम पासवर्ड के लिए, मतलब जो पासवर्ड ऑटोमेटिकली आएगा आपके पास कोड एंड वो ऑटोमेटिकली एंटर हो जाएगा। तो आपने यहाँ पर राइट हैंड साइड पर क्लिक कर देना है। अभी दोस्तों आपको अपना एक upi pin क्रिएट करना है। तो सिंपली से आपको मैं upi pin लगा कर दिखा देता हूँ। जैसे मैं अपना upi pin लगाता हूँ सेवन एट, नहीं ये वाला नहीं, जीरो सेवन एट सिक्स, ठीक है, ये लगा देता हूँ। मैं शो भी कर देता हूँ जीरो सेवन एट सिक्स, फिर फाइव आपको रिपीट कर देना है। तो फिर से यहाँ पर मैं हाँ लगा दूंगा इसको। तो लगाने के बाद दोस्तों मुझे लगता है टेक्निकल इशू आएगा क्योंकि सर्वर लो होता है इस टाइम। ये देखिए अभी ये हो नहीं रहा क्योंकि सर्वर का दिक्कत है, आपके हो जाएगा, ठीक है। अगर आप करोगे तो आपके अकाउंट से हो जाएगा। मेरा भी इस बैंक की सर्विस थोड़ी सी डाउन लग रही है मुझे, उसके कारण ये हो नहीं रहा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा।